हेलो एवरीवन, चलो आज सीखते हैं dhokla की एकदम परफेक्ट रेसिपी। एकदम इंस्टेंट वाला dhokla बनाएँगे, ऐसा dhokla कि बैचलर्स भी बना सकें। जो बैचलर लड़के या लड़कियाँ रहती है ना, वो भी एकदम इंस्टेंट ऐसा dhokla बना सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो dhokla बनाने के लिए पहले हमें स्टीमर रेडी करना होता है। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई ली है, उसमें पानी डाल के इसे ढक दिया है। जब तक वो पानी स्टीम हो रहा है, मतलब उबल रहा है, तब तक यहाँ पे हम बैटर रेडी कर देंगे। तो यहाँ पे एक बाउल में मैंने लिया है डेढ़ कप बेसन और उसमें डाला है दो चम्मच चीनी, आधा चम्मच यहाँ पे नमक डाल रही हूँ, थोड़ा सा हल्दी पाउडर एकदम आधा चम्मच या फिर उससे भी कम ले सकते हो। एक टीस्पून मैंने डाला है नींबू का रस और यहाँ पे पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स करना है। एग्जैक्टली पानी हमें एक कप लगेगा, तो पहले डाल के हमें अच्छे से मिक्स करना है। जो बेसन है हम उसे छान के भी ले सकते हैं, इसमें ना लम्स नहीं होने चाहिए, एकदम स्मूथ ऐसा बैटर होना चाहिए। अब ये तो रेडी है, इसमें डालेंगे ऑयल। और dhokla है ना गले में चिपके ना, इसी वजह से हमें इसमें ऑयल डालना है और फिर इसे अच्छे से मिक्स करना है। तो ये बैटर तो रेडी हो चुका है। अब इसमें डालेंगे एक इनो का पैकेट। तो इनो कहाँ पे भी मिल जाता है और ये डिश ना एकदम फटाफट इस इनो की वजह से तो बनती है। जब भी dhokla खाने का मन करे ना तो सिर्फ एक इनो का पैकेट लेके आओ, और बेसन तो हमारे घर में होता ही रहता है। तो जैसे ही इनो डालेंगे तो ऐसा बैटर फूलेगा, ज़्यादा भी हमें मिक्स नहीं करना है। और यहाँ पे मैंने ना एक ट्रे के ऊपर पहले से ही ऑयल लगा लिया था, आप बेकिंग पेपर भी डाल सकते हो। बैटर फूला हुआ बैटर है ना, इसमें डाल के हमें अभी स्टीम होने के लिए रखना है और जल्दी से जल्दी ये प्रोसेस हमें करनी है, नहीं तो हमारा जो dhokla है ना वो अच्छी तरह से फूलेगा नहीं और ऐसा कच्चा कच्चा रह जाएगा। Dhokla बनाते वक्त हमें एक ध्यान देना है कि जिस भी ट्रे में हम बैटर डाल रहे हैं ना, उसके नीचे ही पानी होना चाहिए। ऊपर पानी हो, हो जाएगा ना तब हमारा dhokla ठीक तरीके से नहीं बनेगा। तो यहाँ पे मैंने सात मिनट के बाद चेक किया एक टूथपिक की मदद से, लेकिन जो बैटर है वो उसके ऊपर चिपक गया था। तो इसी वजह से मैंने फिर से चार मिनट के लिए उसे ढक के स्टीम होने के लिए रख दिया था। तो यहाँ पे अभी हमारा dhokla एकदम रेडी है। मैं इसे निकाल लूँगी और ठंडा करने के लिए रख दूँगी। और जब तक ये dhokla ठंडा हो रहा है तब तक इसके ऊपर तड़का जो है वो रेडी करते हैं। तो तड़के के लिए यहाँ पे मैंने लिया है ऑयल। ऑयल आप कम ज़्यादा कर सकते हो। फिर इसमें डालेंगे राई और तिल।
तिल ऑप्शनल है, लेकिन खाने में भी अच्छे लगते हैं और दिखने में भी dhokla हमारा और ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो इसी वजह से मैंने तिल डाले हैं। फिर डालेंगे थोड़ी सी करी लीव्स और ग्रीन चिली। ग्रीन चिली को ऐसे मैंने तोड़ के डाला है। फिर एक कप पानी डालेंगे और दो चम्मच चीनी डाल के इसे उबालना है। एक उबाल आ जाए या फिर जो हमारी चीनी है वो पानी में घुल जाए तब गैस ऑफ करेंगे। तो यहाँ पे ना dhokla भी एकदम ठंडा हो चुका है। अब इसकी साइड से वो हम ऐसे साइड से कट करेंगे, जो dhokla है ना इजीली हमारा बाहर आ सके। तो यहाँ पे इसी वजह से मैं ऐसे कट लगा रही हूँ साइड से। तो इसमें भी आप छेद ऐसे करके या फिर ऐसे ही तड़का लगा सकते हो, लेकिन मैं एक प्लेट में निकाल रही हूँ इसे और ऊपर से फिर तड़का लगाऊंगी, क्योंकि नीचे की साइड होती है ना उसमें जाली बहुत ज़्यादा आती है, तो इसी वजह से ना जो तड़का है वो अंदर तक अच्छे से जाता है। तो मैं वो नीचे की साइड से ही तड़का लगाती हूँ। तो आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट बना है ये dhokla. अब ये जो हमारा तड़का है वो उसके अंदर डालेंगे हम। तो मैं यहाँ पे सब मैंने यूज़ किया है, क्योंकि जो मैंने जैसे बोला कि ऊपर की साइड से अच्छा, हम नीचे की साइड से होती है ना उधर से ये जो पानी का लिक्विड है वो डालेंगे ना तो और ज़्यादा पानी अब्जॉर्ब करेगा ये dhokla. तो इसी वजह से नीचे से ही हमें ये पानी डालना है, नहीं तो उतना ज़्यादा सोक नहीं करेगा। फिर यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा धनिया। आप जो नारियल होता है वो भी डाल सकते हो। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है ये। और अब इसे कट कर देंगे। तो पीसेस आप अपने हिसाब से कर सकते हो, जैसे चाहे वैसे। और ये dhokla एकदम इजीली और झटपट सा बन जाता है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना। तो ऐसा dhokla तो बैचलर्स भी बना सकते हैं, जो लड़के हैं वो भी इजीली बना सकते हैं। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, नए आए हो तो सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक आप ये बनाइए और इंजॉय करिए। तो यहाँ पे देखो कितना सॉफ्ट dhokla बना है, तो इंजॉय।